जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही प्यारी सी न्यूज़ है CRPF की तरफ से। जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं मिनिस्ट्रियल स्टाफ की, हेड कांस्टेबल और एएसआई दोनों की वैकेंसी आप सभी को पता है, अभी पहले सीआईएसएफ में आई थी, अब CRPF में भी आ गई है, BSF की चल ही रही है। लगातार सभी पैरामिलिट्री फोर्स में एक के बाद एक वैकेंसियां निकलती जा रही है। आप सभी के लिए बहुत ही प्यारी सी न्यूज़ है जो आज आई है। देखिए लाडलो क्या है ये न्यूज़, जितने भी बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल की, उन बच्चों के लिए स्पेशली इस पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। साथ में जो BSF हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहे थे उनके लिए भी, या असम राइफल हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी, या एसएसबी हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी, जितने भी पैरामिलिट्री फोर्स में जितने भी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो बच्चा तैयारी कर रहा है उन सभी के लिए बहुत ही शानदार न्यूज है। और जो बच्चे नहीं कर रहे हैं उनको करने लगना ना चाहिए, क्योंकि वैकेंसियां इनमें कम कम आती है, लेकिन हर एक डिपार्टमेंट में जब आप वैकेंसियां मिलाओगे तो लगभग साल में, ये मान के चलिए इस साल में लगभग बीस हजार पोस्ट की वैकेंसियां हो जाएगी। तो इससे ऐसा मौका आपको कहाँ मिलेगा, आप बताइए। अब जो आप मेरे पीछे देख रहे हो ये CRPF की नोटिफिकेशन आई है, देखिए कितने पोस्ट की वैकेंसी है। आज ये नोटिफिकेशन आई है, आप ओरिजिनल नोटिफिकेशन वैसे CRPF की ओरिजिनल वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हो, नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ टोटल जो वैकेंसी है कुल मिलाकर पूरी जो वैकेंसी है वो लगभग चौदह सौ और कुछ पोस्ट की। देखिए इसमें से असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर पोस्ट की जो वैकेंसी है एक सौ तैंतालीस वैकेंसी है। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो, ध्यान रखना इनमें टाइपिंग भी चाहिए होती है। और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो पोस्ट है लगभग तेरह सौ पंद्रह पोस्ट है, तेरह सौ पंद्रह पोस्ट है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। अब इसके फॉर्म कब भरे जाएंगे, इसमें एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, इसकी एजुकेशन रहे, क्या रहेगी वो भी बता देता हूँ। देखिए इसके जो फॉर्म है आपके लिए सबसे बड़ी बात, इसमें फॉर्म और एग्जाम डेट दोनों आ रखी है। फॉर्म तो आपके इसके चार जनवरी से शुरू हो जाएंगे। कब से शुरू होंगे आपके फॉर्म? चार जनवरी से आपके फॉर्म शुरू हो जाएंगे। एज का जो क्राइटेरिया वो है अट्ठारह से पच्चीस साल, यानी आपकी एज अट्ठारह से पच्चीस साल होनी चाहिए। अगर आप सीधे तौर पे समझना चाहो तो यानी आपका जो जन्म है वो छब्बीस एक उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर पच्चीस एक दो हजार पाँच के बीच का होना चाहिए। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो, कौन सी कैटेगरी से? अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो आपका जो जन्म है वो छब्बीस एक उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद में होना चाहिए और पच्चीस एक दो हजार पाँच के पहला होना चाहिए। अब अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको तीन साल की छूट मिल जाती है, अगर आप एससी एसटी से हैं तो आपको पचपन साल की एक्स्ट्रा छूट मिल जाती है। इसमें एजुकेशन जो इसमें चाहिए लाडलो वो चाहिए टेंथ प्लस टू, यानी आपका ट्वेल्थ पास होना बहुत जरूरी है। परसेंटेज कितने भी हो कोई मैटर नहीं करता, आप टेंथ क्लास में आपके कितना परसेंटेज है वो भी कोई मैटर नहीं करता, बस मैटर ये करता है कि आपकी एजुकेशन क्या होनी चाहिए, टेंथ पास होनी चाहिए। फॉर्म चार एक दो हजार तेईस से भरे जाएंगे लाडलो। फॉर्म कब से भरे जाएंगे? चार एक दो हजार तेईस से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसका एग्जाम डेट भी आ रखी है, मैं आपको बता दूं। इसकी जो एग्जाम होगी उसकी देखिए डेट क्या है।
बाईस अट्ठाईस फरवरी, यानी 22 से 28 फरवरी के बीच में इसका एग्जाम होने के पूरे पूरे चांस है। अब आप देख लीजिए आपके पास में कितना समय, मात्र दो महीने का समय है। जिस प्रकार SSC GD की वैकेंसी चल रही है उसी प्रकार ये वैकेंसी है। कुछ बच्चे एएसएफ हेड कांस्टेबल की तैयारी कर ही रहे हैं तो उन बच्चों के लिए सीधा मौका हो गया। सेम सिलेबस है, सिलेबस में कोई बदलाव नहीं है, दोनों का सिलेबस सेम है, दोनों की स्किल सेम है, टाइपिंग की स्पीड सेम है, सब कुछ सेम है। अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हो तो ये फॉर्म तो आपको लगाना ही लगाना है। चार तारीख से फॉर्म शुरू हो जाएंगे, ध्यान रखना। लास्ट डेट है पच्चीस एक दो हज़ार तेईस। अब और इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या है मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन माध्यम से ये फॉर्म भरे जाएंगे जो कि CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, वहां से आप ऑनलाइन इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हो लाडलो। नहीं तो आप W W dot C R P F dot gov dot in पर जा सकते हो लाडलो, ठीक है। अब देखिए ये पोस्टों के बारे में फिर एक बार बता देता हूँ। एक सौ तैंतालीस पोस्ट है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की लाडलो तेरह सौ पंद्रह पोस्ट, ठीक है। तो पोस्ट ये कम नहीं है, इतनी आप सभी को पता है सीआईएसएफ में थी, काफ़ी अच्छे पोस्ट हैं। <coughs> डेट के बारे में आपको एज लिमिट के बारे में बता दिया है, छूट के बारे में मैंने बता दिया है आपको कि कौन कौन सी छूट है, कितनी कितनी एज में क्या क्या छूट है। इसके अलावा और कोई इंपॉर्टेंट होगा नहीं जो आप सभी को पता है। इसमें टाइपिंग दोनों ही में चाहिए, स्टेनो में स्टेनो की टाइपिंग चाहिए और हेड कांस्टेबल में नॉर्मल जो टाइपिंग स्पीड है जो आप सभी एग्जाम में चाहिए होती है, सेम टाइपिंग स्पीड इनमें चाहिए लाडलो। अब आपको इसके अलावा कोई इसमें मुख्य अपडेट नहीं है तो आपको देखने की जरूरत भी नहीं है। बाकी इसे एंटर वेंटर दे दिया। टाइपिंग स्पीड, हाँ हाइट क्राइटेरिया के बारे में एक बार बता देता हूँ। इसके अलावा यहाँ टाइपिंग के बारे में भी आपको अगर जानकारी चाहिए तो देख लीजिए। ड्यूरेशन रहेगा दस मिनट अस्सी वर्ड पर मिनट, ठीक है। Skill test on computer based for the assistant sub inspector के लिए क्या होगा, दस मिनट में दस मिनट का ड्यूरेशन होगा लाड लो, उसमें अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइपिंग स्टेनो की होनी चाहिए। तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की उसमें है पैंतीस वर्ड की स्पीड, कितनी होनी चाहिए, पैंतीस वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए लाड लो। और पैंतीस से चालीस मान लीजिए कुल मिला के इतनी स्पीड चाहिए, तो बाकी सब में आपने दिया होगा। इसके अलावा अब इसमें क्या क्या है, मेल के लिए देखिए हाइट कितनी चाहिए, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए, चेस्ट आपका सतहत्तर से बयासी होना चाहिए। इसमें वैसे रनिंग नहीं होती, ध्यान रखना, रनिंग इसमें नहीं होती है। फीमेल के लिए जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए, या जो एसटी कैटेगरी कैंडिडेट है उनके लिए एक सौ बासठ के सेंटीमीटर हाइट चाहिए, सतहत्तर से बयासी। फीमेल कैंडिडेट के लिए देखो all candidate belonging to the schedule caste यानी एसटी कैटेगरी से तो एक सौ बासठ चाहिए उनके लिए। फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट चाहिए लाडो, ध्यान रखना। और जो फीमेल एसटी कैटेगरी से उनकी एक सौ पचास हाइट चाहिए, तो हाइट भी ज़्यादा नहीं है। कहने का मतलब ये है कि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, और एक सौ बासठ हाइट चाहिए आपकी अगर आप एसटी कैटेगरी से, ठीक है। फीमेल के लिए एक सौ पचपन हाइट चाहिए 155 सेंटीमीटर, और अगर आप एसटी कैटेगरी से तो 150 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। ये हाइट का क्राइटेरिया है। टाइपिंग का क्राइटेरिया आपको बता दिया है। रनिंग इसमें होती नहीं है, इसके अलावा और इसका कोई मुख्य काम है इसमें बचता नहीं है। नोटिफिकेशन में इससे अलावा और कुछ आपके लिए चाहिए नहीं। फार्म भरने के पूरे तरीके दे रखे हैं, जो आप ऑनलाइन भी जाओगे तो आपको सब पता है, ये चीज़ें आप सब जानते हैं। हाँ, एक बार और देख लेना, टाइपिंग की स्पीड है और वो बन भी जाएगी। आप फार्म अभी भरिए, पहले पेपर होगा, के बाद में टाइपिंग होगी, तो तब तक आपकी स्पीड आ जाएगी लाड। ठीक है, चार जनवरी से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, जल्दी करिए, फॉर्म लगा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।